मद्यप्रदेश में उपचुनाव के लिए बीजेपी के दिगजनेता शेत्र में मोर्चा सम्हाले हुए हैं वहीं मुख्य मंत्री शिवराज सिंग चौहान ने भी अपने मंत्रियों के साथ उपचुनाव को लेकर चर्चा की है बैठक से बाहर निकले मंत्री महिंद्र सिंग सिसोधिया ने कहा कि पूरी निष्ठा के संकल्प लिया है कि 27 की 27 सीटें हम जीतेंगे मुख्य मंत्री और पार्टी के आदेश का पालन हर कारी करता करेगा सभी लोग मिलकर इन सीटों पर मेहनत करेंगे मंत्री ने कहा कि यह चुनाव किसी एक व्यक्ति का नहीं है इस चुनाव में जोत्रादित सिंधिया और शिवराज सिंग चोहान एक तरफ है तो दूसरी तरफ दिगविजय सिंग और कमलनाथ है मध्यप्रदेश की जनता एक तरफ राम लखन की जोड़ी देख रही है दूसरे तरफ बड़े और छोटे मिया की जोड़ी देख रही है बता दे कि मध्यप्रदेश में जल्द ही 27 सीटों पर उप्चुनाव होने है ऐसे में सभी पार्टिय चुनाव की तैयारियों में लगी हुई है आरोप प्रत्यरुप का दोर जारी है बतादेश जोत्रादित सिंग्या 22 विधाईकों के साथ कॉंग्रिस छोड़ बीजेपी में शामिल हो गए थे जिस वज़े से मध्यप्रदेश में कॉंग्रिस की सरकार यानि की कमनलाज की सरकार गिर गए और एक बार पर से मध्यप्रदेश में सिवराज की सरकार यानि की बीजेपी की सरकार ने सता में वाप से ही है दादेई की जल्द ही ऐसे में 27 सीटों पर उप्चुनाओं होने हैं अब ऐसे में देखना होगा कि मद्धप्देश की राजनिते में आगी क्या नया होगा बता दे कि सबसे बड़ी चुनावती जोत राधितर सिंध्या के सामने है ऐसे में देखना होगा कि मध्य पुदेश की इन 27 प्रीटों पर होने वाले उप्छुनाओं में जीत किसी होगी जानकारी सुटर एवं सुटर शोर से जान है इस जानकारी पर आपकी किया राहे है करें को बागी तुमारा आप जानकारी के लिए बने रही हमार साथ इस पर नाई में जुरूं से ही तिकर पर